बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Aslamo Alikum. Cookandcooking चैनल में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के फ़ज़ल से मैं भी खैरियत से हूँ। तो दुआ करती हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ और कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फ़रमाए। तो चलिए देखिए, आज जो मैं रेसिपी लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह से हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ। तो ये हेल्दी लड्डू हैं, बेसन के लड्डू हैं। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें डली हैं जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। तो ये ज़रा डिफरेंट मैंने बनाया अपने स्टाइल में। तो प्लीज़ आपने से रिक्वेस्ट है कि आगे बढ़ने से पहले मेरी वीडियो को आपने जो फुल वॉच करना है। छोटी सी वीडियो मेरी होती है और लाइक ज़रूर कर देना है। तो बहुत ही मज़े के माशाल्लाह से ये बनकर तैयार हुए हैं और हमारे जिस्म के लिए, जिस्म की जो दर्दें हैं और उसके लिए बहुत ज़रूरी है, आप बच्चों को बना कर दें। जैसे कि अगर रमज़ान शरीफ आने वाले हैं तो सहरी में आप एक लड्डू खा लें तो बहुत ही ज़्यादा एनर्जी देता है पूरा दिन हमारे लिए। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ मैंने आधी कटोरी जो है ये बादाम ले लिए हैं और साथ मैंने काजू थोड़े से ले लिए हैं। आप चाहें जो भी आपने डालना चाहो तो वो डाल सकते हैं, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल हैं आप वो शामिल कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने डेढ़ कप जो है वो बेसन ले लिया है और साथ आधा कप मैंने जो है वो गंदम का आटा शामिल किया है। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं दोनों। तो अब इसको बगैर घी के मैं इसको भून लूँगी अच्छी तरीके से, जब तब तक जब तक इसकी खुशबू आने लगे और ये रोस्टेड हो जाए अच्छी तरीके से, तो ताकि इसका कच्चापन जो है वो हमने ख़त्म करना है। तो ये देखिए यहाँ तकरीबन ये भुन चुका है। तो अब इसको बाउल में अपने में शिफ्ट कर देंगे। तो देखिए अब इसकी चाशनी बना लेंगे। चाशनी के लिए मैंने यहाँ गुड़ ले लिया है। आप चाहें इसको तोड़ के शामिल कर सकते हैं क्योंकि इस तरह ज़रा ये गले में जो है थोड़ा सा टाइम लेता है। तो यहाँ मैं जो है एक कप इसमें पानी शामिल कर दूँगी और साथ ही इसमें थोड़े से जो पीस हैं इसके छोटे से वो भी शामिल कर दूँगी। तो ये देखिए यहाँ जो चाशनी जो है हमारी पकते हुए पाँच से छः मिनट इसको हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें क्या चीज़ ऐड करूँगी, तो अब चाशनी तकरीबन हमने जो है ना एक तार की बनानी है। तो ये देखिए अब इसमें मैं देसी घी जो है वो शामिल कर दूँगी। तो देसी घी से ही ये ज़्यादा हेल्दी बनेंगे, तो इसी से ज़्यादा जो है ताकतवर बनते हैं, उसी से ज़्यादा मज़ा आता है। तो ये देखिए यहाँ मैंने देसी घी जो है एक चम्मच भर के शामिल किया है। तो आप चाहें तो ज़्यादा भी अगर आप खाना चाहें तो आप डाल सकते हैं, शामिल कर सकते हैं। तो यहाँ जो मैंने भुना हुआ बेसन और आटा है वो शामिल कर दूँगी इसमें। और और इसमें क्या चीज़ ऐड करूँगी, और मेरे पास ये देखें चार से पाँच जो है ना अलसी पिसी हुई थी, उसको मैंने ग्राइंड कर लिया था, वो उसके चार पाँच चम्मच और आधा कप जो है मैंने भुने हुए चने का आटा लिया था। और यहाँ मैंने बादाम और काजू जो मैंने ग्राइंड करके रखे हैं उनको मैंने शामिल कर लिया। और मैं क्या चीज़ ऐड करूँगी, ये देखिए मैंने एक कप भर के जो है नारियल क्रश किया हुआ फ्रेश वो शामिल कर लिया है। तो माशाल्लाह से बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी लड्डू बनकर तैयार होते हैं और बहुत ही ताकत देते हैं और बहुत ही खाने में बहुत मज़े के हैं और बहुत ही ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं। तो यहाँ देखिए सब चीज़ों को मैं यकजान कर लूँगी, मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए यहाँ ये तैयार है। तो मुझसे थोड़ी सी मिस्टेक ये हुई थी कि मैंने आधा कप जो है वो पानी का शामिल किया था लेकिन आपने इसमें डेढ़ कप जो है पानी का शामिल करना है चाशनी के दौरान। तो ये देखिए अब मैंने थोड़ा सा इसमें पानी और ऐड किया था। तो माशाल्लाह जी देखिए बहुत ज़बरदस्त इसके मैं जो है लड्डू जो है बना रही हूँ। तो इससे आप ज़रूर बनाएँ, फ़ायदा उठाएँ। आपके पास जो भी नट्स हैं, जो भी आपके पास चीज़ है, आप उसको बना सकते हैं। तो इसको एंजॉय कर सकते हैं, अपने बच्चों को लाज़मन बना कर दें, अपनी फैमिली को बना कर दें। तो जैसा कि रमज़ान शरीफ आने वाला है उसमें सहरी में बना कर खाएँ तो बहुत ही ज़्यादा पूरे दिन एनर्जी देता है। जैसे कि इसके आप बड़ी शेप में बनाना चाहें तो बड़ी शेप में बेशक बना लें। तो इसका एक लड्डू खाया हो चाय के साथ तो बहुत ही मज़ा देता है। शाम के टाइम खाएँ, सुबह के टाइम खाएँ तो बहुत ही मज़े के माशाल्लाह से बनकर तैयार हुए हैं और परफेक्ट मीठा और परफेक्ट सब कुछ है। तो और अगर आपने ड्राई फ्रूट इसमें शामिल करने हैं तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। तो चलिए, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल पर अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लें इसको और मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं आपको अगले मज़ेदार सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।